साथ क्यों एक समय था जब कुछ लोग ये सवाल उठाते थे कि असिक्षा और गरीबी भरे माहोल में भारत कैसे टेक्लियोलोजी को अपने सामान्य नागरिकों तक पहुंच पाएगा लेकिन भारत ने ये करके दिखाया है और बहुत सफलका के साथ करके दिखाया है दिखायता रहेगा आज अकेले UPI प्लेटफॉर्म पर ही हर मैने करीब करीब चार लाग करोड रुप्य का ट्रांजेक्शन हो रहा है है चार लाग करोड रुप्य का ट्रांजेक्शन है और हर महिने नए रिकॉर्ड बन रहे हैं कि आज गाउं देहांत में भी छोटे छोटे रेड़ी ठेलों पर भी हाज डिजिटल पैमेंट संभव हो रहा है भारत के उद्योग जगत को देश की इस ताकत को समझते हुए आगे बढ़ना है साथ यो हम जैसा गाउं और छोटे शहरों का माहोर टीवी या फिल्मों में देखते हुए बड़े हुए हैं उससे इनके बारे में एक अलग धाना बनाना स्वाभाविक है शहरों और गाउं के बीच फिजिकल दूरी कभी उतनी नहीं रही जितनी दूरी परस्पेक्टिव को लेकर रही है कुछ लोगों के लिए गाउं का मतलब ऐसी जगर रहा है जहां आना जाना मुश्किल हो जहां बहुत कम सुविदाएं हो बहुत कम विकास हुआ हो पिछड़ा पन ही पिछड़ा पन पड़ा हुआ है लेकिन अगर आप आज रूरल या सेमी रूरल इलाकों में जाएंगे तो आपको एकदम अलग द्रश्य मिलेगा एक नई आशा नया विश्वास आपको नजर आएगा आज का ग्रामिड भारत बहुत बड़े बड़लाव के देर से दोर से गुजर रहा है कि आप जानते हैं कि रूरल इंडियाग में एक्टिव इंटरनेट इजर्स की संख्या सेहरों से जादा हो चुकी है कि आप जानते हैं कि भारत के आदे से जादा स्टार्ट अप्स हमारे टियर टू टियर थी सेहरों में है प्रदान मंत्री ग्रामिन सडक योजना से देश की लगबक 98 परसंट बस्तियां सडकों से जुड़ चुकी है कहने का मतलब ये कि गाउं के लोग अब बाजार, स्कूल, अस्पताल और दूसरी सुविधाओं से तेजी से जुड़ रहे हैं गाउं में रहने वालों की आकांख्षा बढ़ रही है वो सोच्यो एकोनामिक मोबिलिटी चाहते हैं सरकार अपनी तरफ से इनी आकांख्षाओं की पूर्ति करने में जुटी है अब जैसे हाल में लॉंच की गई पीएम बाणी योजना उस पीएम बाणी योजना को ले लीजिए इस योजना के तहट देश भर में सार्वजनीक वाई-फाई होट्सपोर्ट का नेट्वर्क तयार किया जाएगा इसे गाउं गाउं में कनेक्टिविटी का व्यापक विस्तार होगा मेरा तमाम उद्यमियों से आगर रहेगा कि इस अफसर का उप्योग करते हुए रूरल और सेमी रूरल शेत्रों में बहतर कनेक्टिविटी के प्रयासों में भागिदार बने यह निश्चित है कि 21 सदी के भारत की ग्रोथ को गाउं और छोटे शहरी सपोर्ट करने वाले हैं इसलिए आप जैसे एंट्रेप्रिनस को गाउं और छोटे शहरों में इन्वेस्टमेंट का मोका बिलकुल नहीं गवाना चाहिए आपके द्वारा किया गए इन्वेस्टमेंट हमारे गाउं में रहने वाले भाई बहनों के लिए हमारे एग्रिकल्चर सेक्टर के लिए संभावनाओं के नए द्वार खोलेगा